हेलो एवरीवन, मैं हूं Dr kanchan sharma और आप देख रहे हैं Ask Health Guru। आज ये वीडियो खास महिलाओं के लिए है। महिलाएं मल्टीटास्कर होती हैं, घर, बच्चे, जॉब सब कुछ संभालने में एक्सपर्ट होती हैं, लेकिन पीछे रह जाती हैं अपनी हेल्थ संभालने में। तो आज उनकी हेल्थ से रिलेटेड हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है पैरों में दर्द का होना। एंड ट्रस्ट मी, ये इतना कॉमन है कि 90% विमेन हमेशा कंप्लेन करती हैं कि उनके पैरों में दर्द है। दिन भर तो वो बिजी रहते हैं, चाहे होम मेकर हो या जॉब करते हों या पढ़ने लिखने वाले टीनेजर गर्ल्स हों, हमेशा बिजी रहते हैं दिन भर, तो दर्द पे ज़्यादा ध्यान नहीं जाता। लेकिन रात में कई बार इतनी प्रॉब्लम हो जाती है कि नींद तक आना मुश्किल हो जाता है, स्ट्रेस डेवलप होता है, गैस की समस्याएं, तो ये सारी प्रॉब्लम्स एसोसिएटेड हो जाती हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि पैरों में दर्द होने के क्या कारण हैं और फिर हम बात करेंगे ऑब्वियसली इसके आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट के बारे में, जो कि बहुत इफेक्टिव है और पेन किलर्स वगैरह से कई ज़्यादा इफेक्टिव और साइड इफेक्ट फ्री है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और फटाफट से मैं ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। तो ज़्यादातर पैरों में दर्द पिंडलियों में, यानी कि काफ मसल्स में, ये तो बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, अक्सर ही महिलाएं बताती हैं। किन कारणों से हो सकता है? अगर क्रैम्प्स हो रहे हैं वहाँ पे, मसल में क्रैम्प्स हो रहे हैं, क्यों? कभी आपने ओवर एक्सरसाइज कर ली हो, जैसे कि आपको एक्सरसाइज के लिए बोला डॉक्टर ने और आपने एकदम से बहुत ज़्यादा रनिंग और बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर ली और पैरों में दर्द हो गया। क्यों होता है? क्योंकि डिहाइड्रेशन की वजह से आपके आयंस लॉस हो जाते हैं और वहाँ पे पेन होने लगता है। तो कोई भी ओवर एक्सरसाइज अगर आप करेंगे तो इस तरीके के क्रैम्प्स हो सकते हैं। ये रात में बहुत तेज़ी से उठने वाला दर्द होता है। नंबर टू पे पैर दर्द का और क्या कारण हो सकता है? न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी। ज़्यादातर टीनेजर्स में ये बहुत देखा गया है nutritional deficiency. Vitamin B twelve, vitamin D, आयरन, calcium, मैग्नीशियम, sodium, potassium, साथ में प्रोटीन, अगर इन सब में से किसी की भी कमी हो तो हो सकता है आपके पैरों में दर्द बना रहता हो। मीठा मीठा एक हल्का दर्द आपके पैरों में हमेशा बना रहता हो। तीसरा और बहुत ऑब्वियस कारण है आपके वजन का ज़्यादा होना। ज़्यादा वजन होगा तो सारा भार आपके पैरों पे पड़ता है और इसीलिए पैरों में दर्द बना रहता है। नंबर चौथा कारण जो कि ज़्यादातर लोगों को नहीं पता, अगर आपका पेट बहुत टाइम से ख़राब है, आपको गैस बनी रहती है, आपको कब्ज़ रहता है, तो हो सकता है कि आपके पिंडलियों में, पैरों में आपको दर्द महसूस होए, क्योंकि आपके वात दोष इम्बैलेंस होता है। वात आदृते नास्ति रुजा, यानी कि अगर वात है बॉडी में, कहीं भी इम्बैलेंस है तो बिना रुजा के, बिना पेन के पॉसिबल ही नहीं है, तो पेन इसलिए होता है। अक्सर ही ये एक बड़ा कारण आयुर्वेद में माना गया है।
और एक कारण यानी कि पीरियड्स में होने वाला दर्द, इसे तो लगभग हर ही महिला फेस कर चुकी होती है कभी ना कभी। तो पीरियड्स में कमर में दर्द होता है और पैरों में भी जाता है। यूजुअली उस टाइम पे बहुत ज़्यादा हार्मोन फ्लक्चुएशंस होते हैं और इस वजह से हमें ये पैरों में दर्द होता है। इसके अलावा मीनोपॉजल एज यानी कि आपका बिल्कुल ईस्ट्रोजन लेवल वहाँ पे गिर गया है, ईस्ट्रोजन लेवल गिर गया है, कैल्शियम की कमी देखी जाती है, वज़न बढ़ना देखा जाता है, ऐसे में आर्थराइटिस की प्रॉब्लम देखी जाती है, ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम देखी जाती है और अक्सर ही प्री मेनोपॉजल वुमेन में या मेनोपॉज के बाद पैरों में दर्द की शिकायत महिलाएं बताती हैं। जॉब ओरिएंटेड पेन यानी कि डेस्क जॉब है अगर आपकी, यानी कि जैसे हम डॉक्टर्स की होती है, लगातार कंसल्टेशंस दे रहे हैं, पैर घंटों घंटों नीचे लटके हुए हैं, ऐसे में भी पैरों में दर्द बना रहता है। या फिर आप बहुत देर खड़ी रहती हैं, बहुत देर खड़े रहते हैं तो कई बार वेरिकोज वेन की भी शिकायत बताती हैं महिलाएं, तो ये भी एक किस्म का पैरों में दर्द होने का कारण है। पैरों में दर्द होने के और बहुत सारे कारण हो सकते हैं। डीप वेन थ्रोम्बोसिस हो तो भी ऐसा होता है, शियाटिका में ऐसा होता है, अगर कहीं लंबर कंप्रेशंस हो तो भी पेन हो सकते हैं, या फिर कोई बहुत टाइम से एलोपैथी मेडिसिन चल रही हो, शुगर की मेडिसिन, कोलेस्ट्रॉल की मेडिसिन, तो भी पेन होता है। तो आप देखिए बहुत सारे कारण हैं, बट बेसिक मैंने आपको समझाने की कोशिश की। अब हम बात करते हैं आयुर्वेद में इनका क्या ट्रीटमेंट है। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले हमें रूल आउट करना होगा कि कारण क्या है। कारण को जब हम जानेंगे तभी हम उसका सही ट्रीटमेंट दे पाएंगे। तो सबसे पहले तो हम कारण को जानें कि किस वजह से दर्द है। अगर न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी की वजह से है तो आप डेफिनेटली अगर बी ट्वेल्व है तो आपको बी ट्वेल्व रिच डाइट लेनी पड़ेगी, विटामिन डी के सप्लीमेंट लेने पड़ेंगे, प्रोटीन रिच डाइट लेनी पड़ेगी, पोटेशियम, मैग्नीशियम अगर इनकी कमी है तो इनसे रिलेटेड डाइट खानी पड़ेगी। तो इनके ब्लड टेस्ट भी होते हैं, वो भी आप करा सकते हैं। तो अगर न्यूट्रिशनल है तो हमें अपने खान पान पे खास ध्यान देना होगा। और अगर खान पान की बात करें तो आयुर्वेद में क्योंकि पेन आपका वात दोष इम्बैलेंस की वजह से है तो ऐसी डाइट लेंगे जो कि वात को बढ़ाए नहीं। जैसे ऐसी सब्जियां जो गैस ज़्यादा करती हैं, मटर है, गोभी है, शलजम है, इस तरीके की सब्जियों को हम अवॉइड करते हैं। साथ में गाय के घी का यूज़ करते हैं ताकि, क्योंकि वात हवा को, एयर को रिजेंबल करता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा स्नेहन मिले, इसलिए हम इस तरीके की डाइट बताते हैं। रूखा सूखा बासी ठंडा खाना इसको हम बिल्कुल अवॉइड करते हैं, ज़्यादा खट्टा भी ना खाएं, ये सब चीज़ें अवॉइड करें। अगर लाइफ स्टाइल की बात करें तो रात में देर देर तक ना जागे, बहुत ठंडी जगहों पे एसी ना चला के रखें, बहुत तेज़ पंखे में ना बैठें, ये सब चीज़ें आपको फॉलो करनी होगी। प्राणायाम भी आप फॉलो कर सकते हैं, साथ ही कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज पैरों के लिए उनको भी आप फॉलो कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं मेडिसिनल हर्ब्स की। आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट आयुर्वेदिक डॉक्टर के गाइडेंस के अंडर ही लें, क्योंकि सबसे पहले डॉक्टर आपके दोष इम्बैलेंस को रूल आउट करेगा, आपकी प्रकृति को जानेगा, बॉडी टाइप को जानेगा, ऋतुचर्या यानी ऋतु को देखेगा, इस हिसाब से हम पूरी अच्छी तरह से मेडिसिन देते हैं। तो अपने आप ही मेडिसिन बिल्कुल ना लें, हमेशा डॉक्टर के गाइडेंस के अंडर लेंगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा।
अब हम बात कर लेते हैं ट्रीटमेंट की। तो क्योंकि वात इम्बैलेंस पेन हो रहा है तो वात यानी हवा, हवा को रिजेंबल करता है। इसके लिए स्नेहन अंदर से भी ज़रूरी है और बाहर से भी। तो आप बाहर से तेल लगाएं, महानारायण तेल या निर्गुंडी तेल, ये वात हर तेल हैं, बहुत इफेक्टिव हैं। अगर आपको लेग क्रैम्प्स हैं जो कि बहुत हैवी एक्सरसाइज करने से होते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा मालिश ना करें, आप सिंपल इसमें महानारायण तेल लगाएँ और उसके बाद हीट पैड लगाएँ। हीट पैड लगा के वहाँ की सिकाई करें, सिंपल। अगर नॉर्मली ऑस्टियोआर्थराइटिस है या और किसी वजह से दर्द है तो आप महानारायण तेल की या निर्गुंडी तेल की मालिश कर सकते हैं। इसके साथ ही पोटली, पोटली भी बनाई जाती है। सेंधा नमक और एरंड के बीच से पोटली बना के उससे ही सेक करते हैं। ये भी एक प्रोसीजर होता है आयुर्वेद में। अंदर का स्नेहन कैसे करेंगे? एक तो खाने में घी की मात्रा बढ़ाएं, इसके साथ ही बहुत सारे मेडिकेटेड घी अवेलेबल हैं, वो डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करते हैं। और क्षीर बला तेल, इसका बहुत अच्छा मैंने रिजल्ट देखा है। तो क्षीर बला तेल के कैप्सूल भी इजीली अवेलेबल हैं, वो भी आप एक कैप्सूल सुबह एक कैप्सूल रात में ले सकते हैं। और अगर दर्द की बात हो और गुग्गुल की बात ना हो तो ये बिल्कुल भी फेयर नहीं होगा, क्योंकि आयुर्वेद में गुग्गुल एंटी इन्फ्लेमेटरी बहुत अच्छी मेडिसिन हैं। योगराज गुग्गुल का बहुत अच्छा रोल है। अगर आपको पिंडलियों में काफ मसल्स में पेन है तो आप योगराज गुग्गुल को ले सकते हैं। दो गोली सुबह, दो गोली रात, खाना खाने के आधा घंटे बाद लें। इसके साथ ही अश्वगंधा रिष्ट, जो टीनेजर होते हैं, टीनेजर को हल्का हल्का अगर काफ मसल्स में पेन है, चाहे न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी की वजह से हो चाहे और किसी वजह से, तो उनके लिए अश्वगंधा रिष्ट का बहुत अच्छा रोल देखा है मैंने। रात में जब नींद नहीं आती, थकान से पैरों में हड़कन सी रहती है, तो ऐसे में अश्वगंधा रिष्ट जो कि बल्य है, आपको बहुत अच्छा नर्वाइन सपोर्ट देता है, मसल्स को सपोर्ट देता है, बहुत अच्छा रोल है। बीस एम एल अश्वगंधा रिष्ट में बीस एम एल वाटर मिलाएँ और खाना खाने के जस्ट बाद आपको लेना है सुबह और रात में। तो ये कुछ मैंने बेसिक्स मेडिसिन बताई, लेकिन हमेशा डॉक्टर के गाइडेंस के अंडर ही आप मेडिसिन लें। तो वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कोई क्वेश्चन पूछना है आप वो भी पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.